दोस्तों, यदि आपके पास भी इस तरह का lithium ion battery है जो कि ओवर चार्ज की वजह से ख़राब हो गई है, उसमें कोई वोल्टेज शो नहीं होता है, आपको लगता है कि वो आपकी बैटरी ख़राब हो गई है और आप उसे फेंकने की सोच रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि यदि आपके पास भी इस तरह का lithium ion battery है जो कि ओवर चार्ज की वजह से ख़राब हो गई है, तो इसे आप ठीक कर सकते हैं। और इसे ठीक करने के लिए आपको इस बैटरी को खोलना भी नहीं पड़ेगा। पहले मैं आप लोगों को इन दोनों ही बैटरी का वोल्टेज चेक करके दिखाता हूं कि इन दोनों बैटरियों का वोल्टेज कितना शो होता है। इसके लिए मैं यहाँ पर डिजिटल मीटर का प्रयोग करूँगा। तो डिजिटल मीटर को हम 20 वोल्ट पे सेट कर लेते हैं और इसके जो वायर हैं इनको हम लगा देते हैं। रेड वायर को बीच में लगाएंगे और काले वाले तार को नीचे लगा देंगे। ये जो रेड वायर है इस lithium ion battery के प्लस पॉजिटिव में लगाएंगे, देखिए इस तरीके से, और काला तार को माइनस में। तो देखिए ये बैटरी जो है minus zero point zero three voltage show हो रहा है। अब दूसरी बैटरी को हम चेक करते हैं। दूसरी बैटरी के भी प्लस वाले टर्मिनल पे हम लाल तार को लगाएंगे और माइनस वाले पे काला तार को। तो देखिए इसमें भी minus zero point zero two voltage show हो रहा है, यानी ये भी ख़राब हो चुकी है। अब हम एक ऐसी बैटरी लेंगे जो बैटरी बिल्कुल ठीक है, जैसे कि ये। तो इसके हम प्लस वाले में लाल तार को और माइनस वाले में काला तार को जोड़ लेते हैं। तो देखिए जैसा कि आप देख सकते हैं इस बैटरी का वोल्टेज शो हो रहा है three point three seven voltage, यानी ये बैटरी अभी ठीक है, लेकिन ये दोनों बैटरी ख़राब हो चुकी है। यदि आपके पास डिजिटल मीटर नहीं है तो भी आप इन बैटरियों को चेक कर सकते हैं। आपको एक इस तरह का एलईडी बल्ब चाहिए। ये आरजीबी एलईडी बल्ब है, आप नॉर्मल एलईडी बल्ब भी ले सकते हैं। प्लस वाले में हमने लाल तार को जोड़ दिया है और माइनस वाले में काला तार को जोड़ दिया है। तो सबसे पहले हम इस अच्छी वाली बैटरी को चेक कर लेते हैं और देखते हैं कि ये एलईडी बल्ब जलता है कि नहीं। तो देखिए ये एलईडी बल्ब जल रहा है इसमें। अब हम इसी प्रकार से जो ख़राब बैटरियां हैं इनको हम चेक करते हैं। प्लस टर्मिनल पे हम लाल तार और माइनस टर्मिनल पे हम काला तार को लगाएंगे। तो देखिए ये एलईडी बल्ब नहीं जल रहा है। दूसरे को भी चेक करते हैं, देखिए दूसरा भी नहीं जल रहा है। तो यदि आपके पास ये डिजिटल मीटर नहीं है तो आप एलईडी बल्ब से भी अपनी बैटरी को चेक कर सकते हैं। तो इन बैटरियों को ठीक करने के लिए हमें एक छोटा सा ट्रिक अपनाना है। इस बैटरी का ये जो प्लस टर्मिनल होता है इसके बीच में यहाँ पे देखेंगे तो छोटे-छोटे होल बने होते हैं। देखिए छोटे-छोटे इसमें चार होल बने होते हैं। तो इन्हीं होल में हमें कोई भी एक पतला चीज़ लेना है इस तरीके का, और इनके होल में डालकर इसे थोड़ा सा दबाना है, ज़्यादा नहीं।
थोड़ा सा दबाएंगे और चेक करेंगे कि ठीक हुआ कि नहीं। अभी नहीं हुआ, फिर से हम दबाएंगे, थोड़ा सा ज़ोर से दबाएंगे। देखिए थोड़ा सा ज़ोर से मैंने दबाया तो इसमें से गैस निकली है। देखिए महक भी रहा है, इसमें से गैस निकली है। फिर से हम चेक करेंगे, देखिए ये बैटरी ठीक हो गई। दरअसल होता यह है कि जब ये बैटरी ओवर चार्ज हो जाती है तो इस बैटरी के अंदर में बहुत ज़्यादा मात्रा में गैस भर जाती है और इसके सेफ्टी के लिए इसके अंदर में एक कैप दिया होता है। उस कैप को यदि हम दबाते हैं तो इसके अंदर जो गैस भर जाती है वो बाहर निकल जाती है, जिसकी वजह से ये बैटरी फिर से काम करना चालू कर देती है। एक बैटरी हमने ठीक कर लिया, अब दूसरी बैटरी लेते हैं और इसको भी हल्का सा प्रेस करेंगे, पहले ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे। अभी गैस नहीं निकला इसमें, फिर भी एक बार हम चेक कर लेते हैं। अभी ठीक नहीं हुआ, एक बार फिर से हम दबाएंगे। हाँ देखिए अभी निकल गया। अभी देखिए आवाज़ भी आया है और इसमें से गंध भी आया है। अब हम इसको चेक करेंगे। देखिए ये भी बैटरी देखिए ठीक हो चुकी है, यानी अब ये दोनों बैटरियां ठीक हो चुकी हैं। इन बैटरियों को हमें खोलने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। तो चलिए इन दोनों बैटरियों का हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं। यह है डिजिटल मीटर। इस बैटरी के प्लस टर्मिनल में हम लाल तार को लगाएंगे और माइनस में इस काला तार को। देखिए ये बैटरी ओवर चार्ज हो चुकी है, जिसकी वजह से इसका वोल्टेज 4.19 हो गया है, जबकि इसका नॉर्मल वोल्टेज इसमें शो होता है 3.97। दूसरे को चेक करते हैं। देखिए इसका भी वोल्टेज शो हो रहा है 4.1617, यानी अभी ये दोनों बैटरियां ठीक हो चुकी हैं। तो दोस्तों इसी ट्रिक को अपनाकर आप अपने lithium ion battery को बिना खोले ही मात्र एक मिनट के अंदर उस बैटरी को सही कर सकते हैं, यदि ये बैटरियां ओवरचार्ज की वजह से ख़राब हुई हैं तो। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।